इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा इतिहाद न्यूज में आप सबी का खायर मगदम है जूट बेचा जा रहा है और सच का कोई खरीदार नहीं दिन्दारी महद रस्म बनती जा रही है मिलत का नौजवान क्रिकेट की बेटिंग गांजा का नशा पब जी की दुनिया वाटस अप फेस्बुक फिल्मों के अंदेरे में गुम होता नजर आ रहा है कोई राह दिखाने वाला नहीं रहबर ही रहजन बन रहा है अल्ला के रसूल सल्म ने फर्माया के ताकतवर मौमिन बहतर है कमजोर मौमिन से पर अफसर्स के मुस्लिम नौजवानों की सुबह 11 बजे होती है फजर की नमाज का तो सवाली नहीं आता देर रात तक कटों पर लूडो पबजी वाटस अप फेस्बुक पर मस्रूफ रहता है उसे पता ही नहीं कि सीरत नभी क्या है अल्ला के रसूल ने कितनी जंगे लड़ी है बातिल से टकराना क्या है हग गोई क्या है जालिम का हाथ थामना क्या है क्या घरों में वालिदैन से कैसा सुलुक किया जाए हुसन अखलाक कैसे होने चाहिए मजलून की मदद क्या करेगा जब उसे अहसास ही नहीं कि गुलामी और आजादी का हक और बातिल क्या है आखिर इसके लिए जिम्मदार को है मुझे इसा लगता है कि किसी पर उंगली उ मसले को लेकर हम खुद अदालत का दर्वाजा खटकटाते हैं जमाते अगर हमारे हक में फैसला नहीं देती हैं तो अपनी जमातों को सरे आम भला बुरा कहने से हम थोड़ा भी हिचकी चाहते नहीं देश के मौजुदा हालात में बड़ी संजीद्गी से सोचना होगा अल् की बुनियात पर अपना भाई समझ कर इत्याद के नारे को बुलंद नहीं करेंगे कुछ होने वाला नहीं है मुंतशीर कौम कभी इनकिलाब नहीं लाया करती हम जल्म के खलाब तब उठेंगे जब हमें आईसास हो कि हम मजलूम है लहाजा अल्मान को भी इसमें एहम किरद का हुनर हम लोगों के पास ही है अल्ला ने दौलत भी दी तो इसका सही इस्तमाल नहीं करते हलाल मुनाफिय के चक्कर में करोड़ों का नुकसान तो हम बरदाश करते हैं पर किसी जरुतमंद को कुछ रुपे बता और इमदाद नहीं कर सकते हर साल उम्रा करने से भी नहीं पर हमारे दो घर चोड़कर बरतन माजिने वाली बेवा कभी उसके घर में भी हम ज्ञांक कर देखना भी गवारा नहीं समझते हैं क्या इसका चूला भी जल रहा है हम दिन बाद दिन बेगारत होते जा रहे हैं इमान इसलाम मुसल्मान को तो कुछ पास लिहाज हमारे हम पर आस्मान से किस बुनियाद पर फरिष्टे नाजल करेगा एक और हमारे आज के मुसल्मान की खासियत ही यही है कि हमारी बहाद्दुरी हम आपस में ही आजमाएंगे थोड़ी से जमीन के लिए कोई भी किसी भी किसी की भी गर्दन काटने के लिए तैयार रहता है आज हम मसलक के इकतलाब से बाहर नहीं आए दुश्मन के तैयारी हम अंदाजा भी नहीं कर सकते हमारे बुजर्ग वासलाफ ने हमेशा बहाद्दुरी का मुझारा किया आज उम्मत बुजदिली की इंतहा पर है फजर की नमाज के बाद वर्जिश तीर अंदाजी तैरा की घु की भी वक्त नहीं गया है हमने खोया हुआ वकार फिर से वापिस हासिल कर सकते हैं नौजवानों को फिर से उन रास्तों पर उसे गुजरना होगा जिस पर चलकर सहाबाओं ने तारिक रकम की ती जहां से 313 चले ते तो मुसल्मानों उन्हीं माजी की रहों में पलट जाने क का वक्त आया मुसल्मानों समल जाओ समल जाने का वक्त आया इत्याद न्यूद देखने के लिए शुक्रिया अल्हाफिस झाल